राज्रीते गलियारों में इन दिनों बशीर बद्र का शेर दुश्मनी जम के करो लेकिन ये गुंजाइश रहे जब कभी हम दोस्त बन जाएं तो शर्मिंदा ना हो लग सबा में चर्चा के दोरान विपक्ष के नेता मलीकारजुन खड़के ने इस शेर को सुनाया था जिसके बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी बशीर बद्र के ही शेर से मलीकारजुन खड़के को करारा जवाब दिया देसर बशीर बद्र ने देश के बटवारे के बाद इन पंक्तियों को लिखा था और शिम्ला समझोते के वक्त जुल्फिकार अली भुट्टो ने इंद्रा गांधी को भी ये शेर सुनाया था प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अपने भाषण में मलीकारजुन खड़के पर तीखे हमले किये उन्होंने कहा करनातक के लोगों को संभुदित कर रहे से कि अपने भाषण के निती नर्धारों को खुश करने का प्रयास कर रहे हैं और जब उन्होंने को बशीर बद्र की शायरी से सुनाया प्रद्र जी ने मशीर बद्र जी के सायरी सुनाई और मैं आशा करता हूँ कि उन्होंने जो सायरी सुनाई है वो करनातक के मुखमंत्री महदे ने जरूर सुनी होगी प्रद्र सायरी महदे ने कहा कि दुश्मनी जमकर करो लेकिन ये दुन्याइज रहे जब कभी हम दोस्त हो जाएं तो सर्मिन्दा ना हो जरूर मानता हूँ कि करनातक के मुखमंत्री जिने आप ये दुखार सुनी होगी लेकिन जमान खरिये जिस बशिर्वत्र की शायरी का आपने जिक्र किया अच्छा होता उस शायरी में जियो शक्ता आप जोड़ें उसी के पिल्कुछ पहले बानी दोड़ाई उसको भी अगर याद कर लेते तो शायर शायर ये देश को ये पता जिरूर चलता है का आप कहां खड़ें उसी शायरी में बशीर बद्रदी ने आगे कहां है गौर्त लबे के बशीर बद्र का शुमार उर्दू सबसे काम्याब शायरों में होती है साहित्यार नाटक अकादमी में किये गए योगदान के लिए उन्हें 1999 में पदमशिरी से भी सम्मानित किया गया है NMF News की रिपोर्ट